जय हिंद बच्चों, स्वागत है अपने इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में बच्चों हम जो है वर्णमाला व विराम चिन्ह से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो छब्बीस और सत्ताईस जून को वीडियो एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो देर न करते हुए बच्चों चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि हिंदी वर्णमाला में उष्म व्यंजन कौन से होते हैं। उष्म माने बच्चों होता है गर्मी, ठीक है, जिसमें गर्मी उत्पन्न हो उसे उष्म व्यंजन कहते हैं। उष्म व्यंजन कौन से हैं? चार ऑप्शन आपके सामने दिया गया है, सा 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 हा, ता था ता धा, चा छा जा झा, कौन होगा? तो बच्चों यहाँ सही जवाब ए हो जाएगा, सा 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 हा। देखो सब में हवा निकल रहा है, गर्मी उष्म निकल रहा है। देखो सा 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 हा, देखो इसको बोले हुए तो आपको उष्म यानी हवा निकलेगा। तो बच्चों ये सब क्या है? उष्म व्यंजन है, ठीक है। ता था दा धा, देखो त थ द ध, ये क्या है? दंत है, ये दांत से बोले जाते हैं। आइए आइए अगला क्वेश्चन बच्चों हम लोग देखेंगे जो है कि हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए उन वर्णों को क्या कहते हैं? उन बच्चों वर्णों को क्या कहते हैं? अघोष, सघोष, अल्पप्राण, महाप्राण। इसमें सही जवाब ए हो जाएगा बच्चों, अघोष है। देखो या रा अलावा व्यंजनों को कहते हैं। देखो य रो ल व, इसको बच्चों बोलोगे तो आपको मुंह नहीं खुलेगा, यानी अंदर अंदर, आ से अंदर, आ से अंतस्थ। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? जो है अंतस्थ व्यंजन है बच्चों। देखो य रो ल व, इसको बोलोगे तो आपको मुंह नहीं खुलेगा, तो या रा अलावा ये सब क्या है? अंतस्थ व्यंजन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग जो है, चलो बच्चों अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से ओष्ठ ध्वनि कौन है? देखो जो ओठों से बोली जाती है तो वह प फ ब भ म, देखो सब ओठों से बोला जाता है, प फ ब भ, ये सब क्या है? ओष्ठ व्यंजन है। वाबेल को हिंदी में क्या कहते हैं? तो वाबेल को हिंदू हिंदी में स्वर कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, जिन शब्दों के अंत में छोटा आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें जो है आकारांत बोला जाता है। छोटा आ से आ, आ से आकारांत। जिस शब्दों के अंत में छोटा आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? आकारांत कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कौन स्वर नहीं है? कौन स्वर नहीं है? छोटा आ, ए, उ, बा। तो इसके इसमें बच्चों हो जाएगा बा, ये जो है स्वर नहीं है, लेकिन छो, ए, छोटा आ, ए, उ, ये सब क्या है? स्वर है। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण घोष है? कौन सा वर्ण घोष है? पा, टा, फा, दा, इसमें सही जवाब बच्चों दा हो जाएगा, ठीक है। भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? तो भाषा की सबसे छोटी इकाई बच्चों जो है वर्ण, यानी ये जो है अक्षर को कहते हैं। यहाँ सही जवाब जो है डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वर्णमाला किसे कहते हैं? तो व्यवस्थित वर्ण समूह को जो है वर्णमाला कहते हैं। व्यवस्थित वर्ण समूह को वर्णमाला कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग कि निम्नलिखित में से कंठ ध्वनियाँ कौन सी है? कंठ ध्वनियाँ कौन सी है? देखो का से कंठ, का से का, का खा, ये सब क्या है? कंठ ध्वनियाँ है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से उच्चारण स्थान के आधार पर मूर्धन्य व्यंजन बताइए। तो बच्चों इसमें मूर्धन्य व्यंजन कौन सा हो जाएगा? डा और ढा, ये सब कौन से हैं? मूर्धन्य व्यंजन है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से अल्पप्राण कौन से हैं?
अल्पप्राण बच्चों जिसमें बोलने में कम समय लगता है उसे अल्पप्राण बोलते हैं, जिसमें ज़्यादा समय लगता है उसे महाप्राण बोलते हैं। तो जिसे देखो क ग ये सब क्या है? अल्पप्राण, इसमें बोलने में हम लोगों को कम शक्ति मिलती है। निम्नलिखित शब्दों में से नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो खा और गा, यहाँ सही जवाब बच्चों ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे जो है, निम्नलिखित में कौन सा घोष वर्ण है? कौन सा घोष वर्ण है? इसमें सही जवाब जो है माँ हो जाएगा। निम्नलिखित में से एक वर्ण व्यंजन नहीं है, कौन नहीं है? तो बच्चों उ, यहाँ सही जवाब जो है क्या हो जाएगा? जो है ए हो जाएगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि ओष्ठ नहीं है? कौन सी ऐसी ध्वनि है जो ओष्ठ नहीं है? देखो पा फा बा भ म ये सब ओष्ठ से आते हैं, लेकिन जो है ता नहीं है, या ये दंत है। हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी मानी गई है? तो बच्चों जो है कितनी मानी गई है? बावन मानी गई है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग जो है, निम्नलिखित में से नासिक व्यंजन कौन से जो नाक द्वारा बोले जाते हैं? देखो इया जा इया ये सब क्या है? देखो यहाँ जो है बी हो जाएगा। ए ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? तो कंठ तालव्य। ए ऐ जो है वर्ण क्या कहलाते हैं? ये जो है कंठ तालव्य कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, निम्नलिखित में से किसे हिंदी की जो है मानक वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया है? निम्नलिखित में से जो है किसे जो है हिंदी की मानक वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया है? री क्रा डा, तो यहाँ सही जवाब बच्चों श्री हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द के द्वित्व व्यंजन है? पुणे, इलाहाबाद, उत्साह, दिल्ली। सही जवाब बच्चों यहाँ क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, सा सा हा कौन से व्यंजन कहलाते हैं? तभी हमने बताया कि ऊष्म संघर्षी व्यंजन कहलाते हैं। इस सब में हवा निकलती है, आप बोलोगे श श श ना। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि छा ध्वनि किस स्वर के अंतर्गत आती है? तो जो है संयुक्त स्वर। देखो छा में जो है कई अक्षर मिले हैं, अगर इसको हम खंड करेंगे तो इसमें जो है बहुत अच्छा रहेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे बच्चों हम लोग, हिंदी शब्दकोश में छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? हिंदी शब्दकोश में छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? ये जो है का के बाद आता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग जो है, ज्ञा वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? तो ये बच्चों जो है जा और प्लस इया के संयोग से जो है ज्ञा बना है। निम्नलिखित में से अघोष वर्ण कौन से हैं? अघोष वर्ण कौन से हैं? तो यहाँ सही जवाब जो है सा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि घा का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो बच्चों घा का उच्चारण स्थान आपको बताना है, तो यहाँ सही जवाब जो है कंठ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में संयुक्त व्यंजन कौन सा है? संयुक्त व्यंजन, तो बच्चों ये जो है ज्ञा जो है एक संयुक्त व्यंजन है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है? कौन दंत नहीं है? तो ता था दा धा ना ये दंत है लेकिन टा नहीं है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कौन सा अमानक वर्ण है? कौन सा अमानक वर्ण है? तो यहाँ जो है सही जवाब बच्चों जो है सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि छा वर्ण किसके योग से बना है? तो छा वर्ण जो है का और पेट की सा, ये वाला, इससे मिलकर जो है बना है। सही जवाब जो है यहाँ खा हो जाएगा। हिंदी वर्णमाला के स्वरों की कुल संख्या कितनी है? तो बच्चों जो है ग्यारह है। सही जवाब जो है बी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर नहीं है? छोटा आ, ए, उ, जा। सही जवाब यहाँ जो डी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? डी। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा टा वर्ग का नहीं है? टा वर्ग का नहीं है तो घा नहीं है। टाटा डाढ़ा आड़ा ये हो जाएगा, लेकिन घा नहीं है। काका का घा अंगा ये उसमें जाएगा, का वर्ग में जाएगा। ठीक है बच्चों। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? यहाँ बताए, सही जवाब जो है बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पश्च स्वर है? कौन सा जो है पश्च स्वर है? सही जवाब बड़ा आ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि खड़ी पाई वाले व्यंजनों का संयुक्त रूप कैसे बनाया जाना चाहिए? तो खड़ी चौपाई को हटाकर। यहाँ सही जवाब बच्चों बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? विसर्ग से शब्द कौन सा है? तो यहाँ जो है बी हो जाएगा। देखो विसर्ग है। इनमें से कौन सा वर्ण स्वर है? तो बच्चों आई, ए, ऐ। निम्नलिखित में से अंतस्थ व्यंजन कौन सा है? अंतस्थ अभी हमने बताया यारा लावा, तो या हो जाएगा यहाँ पर यारा लावा, ये सब क्या है? अंतस्थ व्यंजन है। इनमें से ओ का उच्चारण स्थान स्थल कौन सा है? सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? तो यहाँ जो है डी हो जाएगा, कंठ ओष्ठ है। अगला क्वेश्चन है कि चा छा वर्ण का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो ये जो है तालु। अगला क्वेश्चन है कि का जा फा ध्वनियाँ किसकी है? तो ये बच्चों जो है अरबी फारसी की है। सही जवाब जो है यहाँ बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तालव्य व्यंजन कौन से है? तो चा छा जा झा, ये जो है क्या है सब बच्चों? ये सब तालव्य व्यंजन है, चा छा जा झा। ठीक। कौन वर्ण घोष नहीं है? कौन वर्ण जो है घोष नहीं है? तो सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? यहाँ जो सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस शब्द में री स्वर नहीं है? तो सही जवाब हो जाएगा इसमें आज। <clears throat> तो बच्चों ये थे मोस्ट इम्पोर्टेंट हिंदी के क्वेश्चन।